जय हिंद दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपसे बात करने जा रहा हूं आईटीबीपी के द्वारा एक न्यू वैकेंसी जारी की गई है for the post of head constable dresser. यहाँ पे मैं बात करने जा रहा हूं एक न्यू वैकेंसी के द्वारा जो ITBP Indo Tibetan border police force के द्वारा ये जारी किया गया है। ये फोर्स आपका ministry of home affair government of India के अंतर्गत आती है। यहाँ पे पोस्ट की बात करें तो ये हेड कांस्टेबल की पोस्ट है, ड्रेसर वेटनरी। यहाँ पे ड्रेसर वेटरनरी की ये पोस्ट है जो आपकी हेड कांस्टेबल है, ग्रुप सी पोस्ट है, ये चीज ध्यान रखिएगा। यहाँ पे बोला गया है कि eligible Indian citizens including subject of Nepal and Bhutan, जो लोग नेपाल और भूटान से हैं वो भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट मैंने बता दिया है, हेड कांस्टेबल ड्रेसर वेटरनरी की ये पोस्ट है। ग्रुप आपका सी रहेगा, non gazetted non ministerial job है ये, ठीक है, non gazetted and non ministerial group C रहेगा। अगर हम वेतन की बात करें तो 25,500 से लेकर 81,100 के बीच में आपका वेतन रहेगा, जो बहुत ही अच्छा वेतन है। और आईटीबीपी एक बहुत ही अच्छी फोर्सेस में है, जो आपकी सीएपीएफ फोर्स है उसमें आईटीबीपी फोर्स बहुत अच्छी मानी जाती है। हम आगे बात करें टोटल डिटेल ऑफ वैकेंसी के बारे में अगर हम बात करें तो टोटल आपकी 40 वैकेंसी आई है। ये वैकेंसी मेल और फीमेल दोनों के लिए है। मेल के लिए 34 वैकेंसी है और फीमेल के लिए सिर्फ 6 सीटें हैं, तो ये चीज़ फीमेल के लिए थोड़ी सी सीट्स कम है। यहाँ पे आपका ये वेबसाइट दिया गया है जहां पे आप जाके आसानी से इसको अप्लाई कर सकते हैं। W W dot recruitment dot I T B police dot N I C dot in पे जाके आप इसे क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपका एज 18 से 25 साल के बीच में होना चाहिए। तो एज कितना होना चाहिए, 18 से 25 साल के बीच में एज होना चाहिए। Candidate should should not have been born earlier 18 November 1997 और not later than 17 नवंबर 2004। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या बोलने का मतलब है कि 18 नवंबर 1997 से लेकर 17 नवंबर 2004 के बीच में अगर आपका जन्म हुआ है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्लास ट्वेल्थ आपको पास होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से। आपके पास डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट होना चाहिए मिनिमम वन ईयर ड्यूरेशन का टू वेटनरी थेरापेटिक्स और live stock management from a government recognised institute. मतलब आपके पास डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट होना चाहिए मिनिमम एक साल का वेटनरी में, लाइव स्टॉक में, लाइव स्टॉक मैनेजमेंट में गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, तभी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आगे हम बात करें तो यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सबसे पहले आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा जिसे हम पेट या फिर पीएसटी कहते हैं। उसके बाद आपका रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट क्वालिफाई करने के बाद आपका डॉक्यूमेंटेशन होगा। और अगर आप डॉक्यूमेंटेशन पूरा वेरीफाई कर लेते हैं तो आपका लास्ट मेडिकल एग्जामिनेशन होगा जिसे हम आरएमई या फिर डीएमई कहते हैं। ये सारे प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा।
अगर हम बात करें ऑनलाइन एप्लीकेशन की, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन आपका 19 अक्टूबर से स्टार्ट होगा। तो अभी आपके पास तीन चार दिन टाइम है, लेकिन 19 अक्टूबर से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और लास्ट डेट कब है? 17 नवंबर। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, 19 अक्टूबर से आपका फॉर्म शुरू हो जाएगा। बाकी जो डिटेल्स थी मैंने आपको बता दी, इसमें नोटिफिकेशन जो भी जारी हुआ था इसमें मैंने सारी डिटेल आपको बता दिया है। ग्रुप सी पोस्ट है, आईटीबीपी का ये पोस्ट है, हेड कांस्टेबल के लिए वैकेंसी आई है, बहुत अच्छी वैकेंसी है, आप चाहे तो इसे अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को शेयर करें। मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।